बच्चे का वजन तो बहुत काम है अच्छा, अब क्या होगा? रीना ने तुम्हें कुछ नहीं बताया ओम्र के अनुसार बच्चे की बुद्धी, वजन और हाइट मतलब उच्चता ठीक ना हो और अगर बच्चा सुस्त रहता है तो समझ लो की कूपोशन की समस्या है उसी समय डॉक्टर को दिखाना होगा MCP कार्ड कहां है? यह देखो, यहां जो लिखा है उससे तुम्हारे बच्चे का वजन बहुत ही कम है जब बच्चा पेट में था, तब अच्चे से नहीं खाया था क्या? गर्ववती मा को ज्यादा करके खाना पड़ेगा ताकि बच्चे को सही पोशन मिल सके छे महने तक बच्चे को सिर्फ मा का दूद दिया जाएगा छे महने के बार घर का नरम खाना मसल कर थोड़ा-थोड़ा खिलाया जाएगा बच्चा बार-बार बिमार तो नहीं पढ़ रहा, इसका भी ध्यान रखना पड़ेगा इसके अलावा आगनवारी सेंटर से संपर्क बनाये रखना पड़ेगा वहाँ से जो खाना दिया जाएगा वो भी रोज खिलाना होगा उसी आगनवाडी सेंटर या पास के स्वास केंद्र में बच्चे का प्रती महिने वजन कराया जाएगा बच्चे की उम्र बढ़ने के साथ साथ टीके के सभी डोस दिये जाएंगे और एक साल के बाद किर्मी की दवा पिलाई जाएगी वही पर मा और शिशु सुरक्षा काट दिया जाता है और यदी कभी जरूरत पड़े तो डॉक्टर बाबू को दिखाना पड़ेगा समझी? हमेशा साफ सुतरा रहना होगा लाटरिन करने के बाद बच्चे को खिलाने से पहले साबून से अच्छे तरह से हाथ धोना होगा रीना की बात सुनने से आप सभी स्वस रहेंगी यह बात कब समझ में आएगी?